भारतीय रेलवे की तरफ से 27 अक्टूबर को बिहार के यात्रियों के लिए एक नई सुपरफास्ट ट्रेन का संचालन को शुरू किया जाएगा। और इस अपडेट में बात करेंगे इस ट्रेन के डिटेल्स के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले हमारे इस चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। बिहार के यात्रियों को एक बार फिर से एक नई सुपरफास्ट ट्रेन का सौगात मिलेगा और यह ट्रेन 27 अक्टूबर से इसका संचालन शुरू हो जाएगा। ट्रेन नंबर zero one zero one zero के साथ यह ट्रेन बिहार के दानापुर रेलवे स्टेशन से महाराष्ट्र के लोकमान्य तिलक टर्मिनल के लिए प्रस्थान की जाएगी। दानापुर से एलटीटी के मध्य चलने वाली इस द्विसाप्ताहिक स्पेशल ट्रेन का संचालन सप्ताह में प्रत्येक दो दिन देखने को मिलेगा, जहां पर कि यह ट्रेन दानापुर से प्रत्येक मंगलवार और रविवार को प्रस्थान करेगी। जारी शेड्यूल के अनुसार यह ट्रेन 27 अक्टूबर से शुरू हो रही है, जहां पर कि यह ट्रेन छः बजकर पंद्रह मिनट पर शाम में दानापुर से प्रस्थान करेगी और अगले दिन ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर मध्यरात्रि लोकमान्य तिलक टर्मिनल पहुंचेगी। ऐसे में यह ट्रेन दूसरे दिशा में ट्रेन number zero one double zero nine के साथ द्विसाप्ताहिक स्पेशल ट्रेन बनकर लोकमान्य तिलक टर्मिनल से दानापुर के लिए स्पेशल ट्रेन प्रत्येक सोमवार और शनिवार को चलाई जाएगी। जारी शेड्यूल के अनुसार यह ट्रेन बारह बजकर पंद्रह मिनट पर लोकमान्य तिलक टर्मिनल से प्रस्थान करेगी और अगले दिन शाम पाँच बजे दानापुर पहुंचेगी। ऐसे में इस ट्रेन के स्टॉपेज के डिटेल्स की बात करें तो यह ट्रेन कई बड़े रेलवे स्टेशन रुकते हुए चलेगी, जिसमें कि यह ट्रेन दानापुर से खुलने के बाद आरा, बक्सर के रास्ते यूपी के पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन आएगी और यहां से खुलने के बाद यह ट्रेन प्रयागराज छिवकी, मानिकपुर, सतना जंक्शन, मैहर, कटनी, जबलपुर, पिपरिया, इटारसी, खंडवा, भुसावल, नासिक रोड, इगतपुरी, कल्याण के रास्ते लोकमान्य तिलक टर्मिनल 1680 किलोमीटर का सफ़र तय करके यह ट्रेन पहुंचेगी। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और आने वाले नई ट्रेनों के लेटेस्ट अपडेट के लिए इस चैनल को करें सब्सक्राइब।